हेलो स्टूडेंट्स, तो आज एक डेरिवेशन करेंगे electric field due to uniformly charge wire of finite length. Infinite length के वायर के लिए फील्ड हम फाइंड करते हैं गॉस थ्योरम से। इसका फॉर्मूला भी आपको मालूम होगा, lambda upon two pi epsilon naught into R. पर अभी हमको दिया हुआ है एक फाइनाइट लेंथ का वायर या थिन रॉड। मान लेते हैं कि इसकी लीनियर चार्ज डेंसिटी है लैम्डा, मतलब पॉजिटिव चार्ज इस वायर पर इस तरह यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है अलोंग इट्स लेंथ, और इस वायर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर पर एक कोई पॉइंट पी है, ये हमारा ऑब्जर्वेशन पॉइंट, और यहाँ हमको इस वायर से फील्ड बताना है। कैसे करेंगे? तो इसको हम बना लेते हैं हमारा रेफरेंस। ये रेफरेंस की लाइन हो गई ओपी, और इस ओ से एक्स डिस्टेंस पर एक एलिमेंट कंसिडर करते हैं जिसकी लेंथ है dx। तो इस एलिमेंट पर चार्ज कितना होगा? तो वो होगा lambda times dx। Unit length में लैम्डा, तो dx length में लैम्डा dx, और ये बन गया पॉइंट चार्ज। अब पॉइंट चार्ज की फील्ड तो हम जानते ही हैं, इसको पॉइंट चार्ज अज्यूम करके हमको फील्ड इस डायरेक्शन में मिलेगी। ये हो गया डीई वेक्टर, ये एलिमेंट्री फील्ड। और ये मान लेते हैं कि इस एलिमेंट की एंगुलर पोजीशन इस रेफरेंस लाइन से वो है थीटा, ये हमारा सपोजिशन। और अब क्या करेंगे, हम हमारे कोऑर्डिनेट सिस्टम को इसके साथ अटैच कर देते हैं। इसको मान लेते हैं हम वाई एक्सिस, इसको एक्स। अब इस डीई का हम करेंगे रिजॉल्यूशन, इसको कंपोनेंट्स में ब्रेक करेंगे। तो कंपोनेंट्स में ब्रेक करने के लिए ये सोचें कि ये एंगल थीटा है तो ये भी थीटा होगा। इसका इधर कंपोनेंट कितना आएगा डी ई एक्स, वो कितना होगा डी ई कॉस थीटा। अब डी ई का वैल्यू हमको पता है, और इधर कंपोनेंट जो आएगा डी ई वाई वो कितना होगा, वो होगा डी ई साइन थीटा। इस तरह इसको हमने कंपोनेंट्स में ब्रेक कर लिया। पर उसके पहले जब इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट को इस वायर के दोनों एंड्स से ज्वाइन करेंगे तो रेफरेंस लाइन के साथ, रेफरेंस लाइन के साथ इस वाली लाइन ने, line joining P with the upper end, उसने मान लो बनाया एंगल थीटा वन और ये है थीटा टू। तो जब डी हमको मिल जाएगा, इसके कंपोनेंट्स भी मिल जाएंगे, तब हम डी एक्स को और डी वाई को थीटा टू से थीटा वन की लिमिट्स में इंटीग्रेट करेंगे तो हमको एक्स और वाई डायरेक्शन की टोटल फील्ड मिल जाएगी। ये हमारा एजेंडा है। तो पहले हम एक्स डायरेक्शन में निकालते हैं टोटल फील्ड कितनी होगी, तो ई एक्स बोल देते हैं उसे, ई एक्स।
वो होगी integral DE cos theta, integral DE cos theta. अब डीई कितना होगा? डीई मतलब इस पॉइंट चार्ज या एलिमेंट्री चार्ज ने प्रोड्यूस की हुई फील्ड, वो कितनी होगी? के लैम्डा, के की जगह बाद में आप one upon four pi epsilon naught substitute कर सकते हैं, के लैम्डा डी एक्स, क्योंकि एलिमेंट्री चार्ज की बात हो रही है। हम लगा रहे हैं पॉइंट चार्ज की फील्ड का formula K Q upon R square, तो के क्यू कितना होगा? Lambda d x upon distance square. इस एलिमेंट से ऑब्जर्वेशन पॉइंट की ये डिस्टेंस जो रेड से दिखाई हुई है, तो ये राइट ट्रायंगल है, इस राइट ट्रायंगल में ये हाइपोटेन्यूज है, मतलब R square plus X square का रूट, और यहाँ हमको उसका स्क्वायर सब्सटीट्यूट करना है, यानी X square plus R square हो गया, और ये कॉस थीटा। अब यहाँ हमको थोड़ा सा सब्सटीट्यूशन करना है, और लिमिट्स क्या होंगी? लिमिट्स हमको थीटा की डालनी पड़ेंगी, तो माइनस थीटा टू से माइनस थीटा टू से थीटा वन की लिमिट्स में हमको इसे इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तो हमको एक्स डायरेक्शन की टोटल फील्ड मिल जाएगी। अब यहाँ पर जो मैं कह रहा हूँ आपसे, आपने किया होगा इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन, तो थोड़ा सा यहाँ पर हमको सब्सटीट्यूशन करना है। क्या करना है उसके लिए? इस ट्रायंगल में यदि मैं आपसे पूछूं tan थीटा कितना है, तो tan थीटा क्या होगा? एक्स बाय आर, तो एक्स क्या होगा? एक्स होगा R tan theta, R tan theta, and X की जगह हम आर tan थीटा वहां पुट करेंगे। उसके अलावा, उसके अलावा क्या यहाँ पर डी एक्स की भी हमको वैल्यू चाहिए, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विद रिस्पेक्ट टू थीटा। तो क्या आएगा इधर? D x upon d theta, R ये बाहर आएगा, और d d theta tan theta ये होता है सेक स्क्वायर थीटा, और इसके नीचे जो लिखा हुआ था डी थीटा वो हो गया क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी डी एक्स की जगह हम सब्सटीट्यूट कर देंगे वहां R sec square theta d theta. तो बस अब ये सॉल्व हो जाएगा आराम से। के बाहर, ये तो कांस्टेंट है, लैम्डा भी बाहर, लीनियर चार्ज डेंसिटी, और डी एक्स की जगह सब्सटीट्यूट क्या करना है आपको? डी एक्स की जगह आप डालोगे R sec square theta d theta, ये आएगा, और नीचे डिनोमिनेटर में ये कॉस थीटा भी है यहाँ, और डिनोमिनेटर में क्या होगा? डिनोमिनेटर में एक्स की जगह यदि सब्सटीट्यूट करें आर टेन थीटा, तो ये बनेगा R square tan square theta, R square आएगा कॉमन, अंदर बचेगा one plus tan square theta. तो थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री भी लग गई, one plus tan square theta इस सेक स्क्वायर थीटा से कैंसिल आउट, एक आर भी कैंसिल हो जाएगा, एक आर भी कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल, एक आर कैंसिल, ये आर अब कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा ये के लैम्डा बाय आर, और अब इंटीग्रेट क्या होना है? Cos theta.
और कॉस थीटा का इंटीग्रेशन क्या होगा, साइन थीटा, और लिमिट्स क्या है, माइनस थीटा टू से थीटा वन की लिमिट्स, ये minus theta two lower limit और ये थीटा वन, इन लिमिट्स के बीच इसको हमें इंटीग्रेट करना है बस। अब तो लिमिट्स ही पुट करना है, तो के लैम्डा अपॉन आर और फिर क्या आएगा, sine theta one, sine theta one, फिर minus sine minus theta two, और sine minus theta minus sine theta होता है, तो ये बन गया प्लस साइन थीटा टू। तो ये आ गई हमारे पास में एक्स डायरेक्शन की टोटल फील्ड। इसके साथ यदि हम आई कैप लिख दें यहाँ पर तो इस पर वेक्टर साइन लगाया जा सकता है। ये इस डायरेक्शन में मिली हमको पॉजिटिव एक्स में, तो ये ई एक्स आ गया हमारे पास। अब चाहिए हमको ई वाई। ई वाई फाइंड करते समय सब कुछ ऐसा ही चलेगा, सब कुछ ऐसा ही होगा, सब कुछ ऐसा ही होगा, बस यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा साइन थीटा और integral sine theta. E Y जब आप निकाल रहे होंगे तो सब कुछ ऐसा ही हमको करना है, बस के लैम्डा बाय आर लिख दिया हमने यहाँ, और यहाँ क्या आएगा इंटीग्रल साइन थीटा, तो वो बनेगा माइनस कॉस थीटा और लिमिट्स माइनस थीटा टू और थीटा वन। तो इसको सब्सटीट्यूट करें तो के लैम्डा अपॉन आर ये आया, और उसके बाद क्या होगा minus cos theta one, minus cos theta one minus क्या आएगा यहाँ कॉस थीटा टू सब्सटीट्यूट करना है, माइनस कॉस थीटा वन माइनस, और ये माइनस है इसलिए प्लस हो गया, और कॉस माइनस थीटा टू वो कॉस थीटा टू बन जाएगा, आसान है। तो बस ये क्या बन गया फाइनली के lambda upon R, के lambda upon R cos theta two minus cos theta one. तो ये आ गया हमारे पास में ई वाई का वैल्यू। अब ई एक्स और ई वाई दोनों निकल गए हैं, ये फाइनाइट लेंथ के वायर के लिए बात हो रही है। अब यदि ये इनफाइनाइट लेंथ का मतलब इसी फॉर्मूले से हम इनफाइनाइट लेंथ के वायर के लिए भी फील्ड फाइंड कर सकते हैं। तो पहले तो इसको रट लेना चाहिए हमको, वापस लिख देता हूं मैं दोनों फॉर्मूले। ई एक्स कितना, ई एक्स होगा के लैम्डा अपॉन आर, ध्यान से सुनना आप पूरी बात, ध्यान से सुनेंगे, sine theta one plus sine theta two. अब क्वेश्चंस में, क्वेश्चंस में इन एंगल्स को आप साइन वाइन नहीं देना है आपको, अब इसमें डायरेक्ट आपको पुट करना है। बस ये याद रखना कि ये वाला एंगल हम लेंगे रेफरेंस लाइन से, ये रेफरेंस की लाइन उस पॉइंट को इस एंड से ज्वाइन करने वाली लाइन, इनके बीच का एंगल, ये एंगल और ये एंगल, बस इन एंगल्स को अच्छे से देख लें। के lambda upon R sine theta one plus sine theta two, और दूसरा क्या आया हमारे पास में ई वाई, ई वाई में आया है के लैम्डा अपॉन आर, और अंदर क्या है cos theta two minus cos theta one. इस तरह से ये दो फॉर्मूले हमको मिलते हैं, इनको आपको रट लेना चाहिए विद दिस डायग्राम। डायग्राम भी दिमाग में आपके होना ही चाहिए। इसी तरह का एक डेरिवेशन हमको मैग्नेटिज्म में भी मिलता है, बहुत सिमिलैरिटी है दोनों में। तो ऐसा हुआ। अब यदि मैं बात करूं, कोई वायर ऐसा है जो इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, इसको लेकर बहुत कंफ्यूजन रहता है लोगों के दिमाग में कि इनफाइनाइट लेंथ मतलब उनको लगता है जिसकी लेंथ मेजर नहीं हो सकती, आकाश से पाताल तक, ऐसा कुछ भी नहीं है। इनफाइनाइट लेंथ का मतलब यह है कि ऑब्जर्वेशन पॉइंट बहुत पास हो। तो आप सोचें कि यदि ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट पास आता चला गया तो क्या होगा, ये एंगल बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और लिमिटिंग केस में वो 90 हो जाएगा। यानी दोनों एंगल्स थीटा वन थीटा टू दोनों जब 90 हो जाते हैं, इन अदर वर्ड्स ये पॉइंट पी यदि बहुत क्लोज होता है वायर से, तो ये वायर भले ही कुछ सेंटीमीटर में हो, उसको भी हम बोलेंगे इनफाइनाइट लेंथ का वायर। तो आपको तो क्या करना है, सब्सटीट्यूशन करना है बस। Theta one is equal to theta two is nearly equal to pi by two, यानी 90 डिग्री। और जब दोनों एंगल्स बराबर हो गए तो ई वाई जीरो हो जाएगा और ई एक्स कितना मिलेगा, ई एक्स कितना मिलेगा, वो मिलेगा के लैम्डा अपॉन आर, और यहाँ साइन पाई बाय टू वन, ये भी वन, तो हो जाएगा टू के लैम्डा अपॉन आर। और यही हम गॉस लॉ में भी डिराइव करते हैं। इसको पूरा लिख दें यदि तो one upon four pi epsilon naught के की जगह और क्या टू लैम्डा अपॉन आर, तो कई बार इसको कैंसिल कर देते हैं टू को और इस तरह से याद कर लेते हैं lambda upon two pi epsilon naught times R. और ई वाई, ई वाई होगा जीरो, मतलब इनफाइनाइट लेंथ का जब वायर होता है तो फील्ड हमको सिर्फ एक्स में मिलती है, और क्योंकि ये पॉजिटिवली चार्ज है तो अवे नेगेटिवली चार्ज वायर होगा तो वो टूवर्ड्स हो जाएगा। अब एक बात और समझनी है, वो है कि सेमी इनफाइनाइट हो तो क्या करेंगे फिर। सेमी इनफाइनाइट, तो सेमी इनफाइनाइट का मतलब सिर्फ ये है, इनफाइनाइट बोला हुआ है मतलब ऑब्जर्वेशन पॉइंट तो पास है ही, वो तो बहुत क्लोज है ही, पर ये ऑब्जर्वेशन पॉइंट यहाँ कहीं पर है, किसी एक कोने पर है उस वायर के, तब फिर उसे बोलेंगे हम सेमी इनफाइनाइट लेंथ। और जब सेमी इनफाइनाइट लेंथ हो जाएगा तो एक एंगल को कर देना जीरो, थीटा वन कर देना जीरो और थीटा टू हो जाएगा 90 डिग्री या पाई बाय टू। और अब सब्सटीट्यूशन आप करोगे तो अब आपको क्या मिलने वाला है, एक जीरो एक नाइन्टी, कॉस जीरो इज वन, और ये, ये होगा जीरो, थीटा वन, अच्छा थीटा वन है ये, थीटा वन जीरो, ये वन हुआ और ये नाइन्टी हुआ, कॉस नाइन्टी जीरो यानी माइनस साइन के साथ में, के lambda upon R with minus sign, वो माइनस डायरेक्शन का रहेगा। और ऊपर वाले इसमें डालेंगे तो थीटा वन क्या किया जीरो, वो नाइन्टी, तो जीरो प्लस वन वन, यानी के लैम्डा अपॉन आर, यानी ई एक्स ई वाई दोनों होंगे, ई एक्स ई वाई दोनों होंगे। यदि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, ई एक्स भी होगा और ई वाई भी होगा, ई एक्स होगा इधर और ई वाई होगा इधर, दोनों का मैग्नीट्यूड कितना होगा, वो होगा के लैम्डा अपॉन आर। इसमें जो माइनस आया था वो तो डायरेक्शन का था, तो के लैम्डा बाय आर, के लैम्डा बाय आर, दोनों फील्ड्स कैसी हैं, वो हैं इक्वल इन मैग्नीट्यूड। तो रिजल्टेंट चाहिए मान लो आपको, तो इस तरह रिजल्टेंट निकल आएगा, यह है ई एक्स, यह है ई वाई, तो under root E X square plus E Y square, ये उसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा। और ये एंगल यदि पूछ रहे होंगे तो ये 45 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि दोनों वेक्टर्स इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं। तो आसान है डेरिवेशन, इसको एक बार जरूर कर लेना चाहिए। Thank you very much.